hello doston, एक बार फिर से हमारे चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप अपने mobile का screen recording करना चाहते हैं या आपको करना नहीं आता और आप अच्छे तरीके से एक अच्छा screen recording करना चाहते हैं तो दोस्तों इस video में आप सबको यही bataunga कि आप अपने mobile पे screen recording kaise करके एक अच्छी video बना सकते हैं। वैसे तो दोस्तों देखा गया है बहुत से ऐसे लोग हैं कि थर्ड पार्टी ऐप से screen recording करते हैं, लेकिन जब वो थर्ड पार्टी ऐप से screen recording करते हैं तो आपने देखा होगा screen recording करते समय उस screenrecorder का आइकन भी आ जाता है। जब वो दबाते हैं तो उसका बटन भी आ जाता है उसमें, तो सामने वाले को पता चल जाता है कि ये देखो कैसे screen recording किया गया है, जिससे कि video दोस्तों ख़राब हो जाती है। ये पहले दो तीन साल पहले ऐसा सिस्टम आता था, लेकिन दोस्तों आपको बता दूं आपके mobile में ही एक screen recording बहुत ही बेहतरीन तरीके का है। अगर वो आप इस्तेमाल करके screen recording करते हैं तो बहुत ही अच्छा आपका screen recording साबित हो सकता है। और मैं भी उसी से करता हूँ। और वहाँ से अगर आप screen recording करते हैं तो सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा कि आप screen recording kaise किए हो, और उसका आइकन भी नहीं दिखेगा, जिससे कि आपकी video ख़राब भी नहीं होगी। आगे चलने से पहले आपसे एक विनती करूंगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हमारे चैनल पे कोई नई video अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलो दोस्तों, आप सभी को mobile स्क्रीन पे लेके चलते हैं और इस video में हम आपको बताते हैं कि एक अच्छे तरीके से screen recording kaise करेंगे। हाँ तो दोस्तों, हम अपने mobile स्क्रीन पे आ गए हैं, ठीक है। और इस video में हम आपको बताते हैं कि आप एक अच्छी तरीके से screenrecorder अपने mobile में ही kaise कर सकते हैं बगैर थर्ड पार्टी ऐप के, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों चलो हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ टूल्स पे क्लिक करना है। ये टूल्स देख रहे हो ना, क्रोम ब्राउज़र के साइड में बगल में, ये देखो, ठीक है। यहाँ देखो दोस्तों, कॉन्टैक्ट है, कैलेंडर है, क्लॉक है, एम एफ रेडियो है, रिकॉर्डर है, screenrecorder है। ये देखो दोस्तों, ठीक है, यहाँ देखो दिख रहा है। तो क्या करना है, इसको दबा देना है, ठीक है। जब इसको दबा देंगे तो आपका screenrecorder चालू हो जाएगा। और इसका आइकन भी आपको, जब आप screenrecorder चालू करेंगे तो इसका आइकन भी screenrecorder में नहीं आएगा, ठीक है। पहले ऐसा सिस्टम था, आ जाता था, जिससे कि video ख़राब हो जाती थी। लेकिन अब अगर यहाँ दबा के आप screenrecorder करते हैं तो इसका आइकन बिल्कुल नहीं आएगा चालू करते समय। और आपने देखा होगा अगर थर्ड पार्टी ऐप लेते हैं तो चालू करते समय पहले उसका आइकन आ जाएगा कि देखो यहाँ से screenrecorder चालू हुआ है, और बंद करते समय भी आ जाता है। तो दोस्तों ये तो बहुत ही अच्छा है इसमें कि आप यहाँ से जब screenrecorder करते हैं तो एक अच्छी क्वालिटी का screenrecorder भी होता है और इसका आइकन भी नहीं आता है। और दोस्तों ये देखो टूल्स में है, ठीक है, ये हमारा रेडमी का mobile है और हालांकि सब mobile में एक ही जगह रहता है, लेकिन मान लो आपका mobile ओप्पो है, वीवो है, तो कहीं आगे पीछे हो सकता है, आप अपने हिसाब से देख लेना, लेकिन सबका लगभग लगभग सेम ही रहता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे कि एक अच्छी क्वालिटी का screen recorder आप अपने mobile से ही कैसे कर सकते हैं। दोस्तों अगर हमारी दी हुई जानकारी आपको पसंद आई हुई हो तो एक सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। मिलते हैं फिर कोई नई video में, तब तक के लिए जय हिंद।